Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. तो गाइज ये जो वीडियो है ये काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने जा रहा है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ आप अपने कोर्स की सारी बुकें किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को एंड तक देखिए, बिकॉज एंड में मैं आपके साथ Pariksha bodh की भी pdf के बारे में डिस्कशन करने जा रहा हूँ कि किस तरह से आपको Pariksha bodh की pdf भी मिल सकती है। तो गाइज इस वीडियो में मैं आप लोगों को सारी चीज़ें बताऊंगा कि कौन-कौन सी बुक्स आपको यूज़ करना है और कहाँ से उसको डाउनलोड करना है। तो देखो गाइज, आप लोगों से एक चीज़ मैं पहले बोलना चाहूँगा, इससे पहले मैंने आपके बैच पे एक वीडियो बनाया था जो, जो था best books के लिए, जो कि इन डिमांडेड वीडियो था। आप लोगों ने ही मुझसे कहा था कि भैया बुक्स पे वीडियो बनाइए, तो मैंने बुक्स पे आप लोगों का वीडियो बनाया था। तो उस वाले वीडियो को अगर आपने देखा होगा तो आप ये सारी बातें जानते होंगे, अगर नहीं देखा हो तो बता दूँ, अगर देखना चाहते हो तो आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जा करके देख सकते हैं। तो देखो गाइज, उस वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोगों के लिए जो बेस्ट बुक होती है वो है NCERT, क्योंकि 2019 से mp board ने NCERT पैटर्न फॉलो करना स्टार्ट कर दिया है। तो उसके बाद से पूरा जो आपका एग्जाम पैटर्न है और एग्जाम पेपर है वो NCERT बेस्ड हो चुका है। अभी तो गाइस आपकी बैच से NCERT की जो बुक्स है हिंदी इंग्लिश की भी आ चुकी है। पहले हमारी बैच तक हिंदी इंग्लिश की बुक नहीं थी, पर गाइज आपके इस बैच में हिंदी इंग्लिश की बुक भी NCERT ही कर दी है। ये अप्रूवल इसी साल हुआ है गाइज, ठीक है ना। तो आप लोगों को एक और बार बताना चाहूँगा, अगर आपका कोई टीचर, आपका कोई कोचिंग वाले सर अगर आपको बोलते हैं कि आपको NCERT से नहीं पढ़ना, वो बुक बेकार है, तो वो पूरी तरह सरासर गलत कर रहे हैं। वो एक तरह से बेवकूफ़ी, आपका 101% NCERT से ही पेपर आता है। तो गाइज अगर आप लोगों को इस बात पर कोई शक होगा तो जैसे ही आप लोगों के सीनियर्स का री एग्जाम होगा, मैं उस री एग्जाम के पेपर को पूरी तरह से डायसेक्ट करके आपको दिखा दूंगा कि NCERT से कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है आप आगे इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि आपके बारे में मैं आपको बहुत सारी अभी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ किस तरह से आपको सारी बुक्स को डाउनलोड करना है। तो देखो गाइस, जैसे मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोगों का जो मेन बुक है वो है NCERT, तो मेन कोर्स बुक का आपको किस तरह से डाउनलोड करना है। अभी हम NCERT की बात करते हैं, फिर उसके बाद हम Pariksha bodh पे जाएंगे। तो NCERT की बुक्स का देखो मैं आपको जो चीज़ बताने जा रहा हूँ, चाहे आप हिंदी मीडियम से हो चाहे आप English medium से हो, कोई भी आपका सब्जेक्ट हो, बड़ी इजीली आप NCERT की बुक डाउनलोड कर सकते हो, वो भी विद सॉल्यूशन। तो आपको उसके लिए क्या करना होगा, तो NCERT download करने के लिए गाइस आपको कुछ नहीं करना। मैं ये एप्लीकेशन जो है इसकी लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन दोनों जगह पे, तो कहीं से भी जाकर के आप इस एप्लीकेशन को फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे आने के बाद आप लोगों को देख सकते हो, आप हिंदी मीडियम से होंगे तो यहाँ राइट साइड में दिया गया है NCERT किताबें हिंदी में और लेफ्ट साइड में दिया है NCERT books English medium. तो आप अभी हम English medium की बात करें तो हम English medium को चूज़ करेंगे। जैसे हम English medium को क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको क्लास सिलेक्ट करने बोल रहा है, तो हम क्लास ट्वेल्थ को बुक्स को सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर उसके बाद आपका जो भी सब्जेक्ट हो, mathematics, physics, chemistry, accountancy, Sanskrit, Hindi, English, biology, history, जो भी है वो आपको सिलेक्ट करना है। अभी हम एग्जांपल के लिए physics को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो physics की जो दोनों बुक्स है वो आपके सामने इस तरह से खुल के आ जाएगी, physics का पार्ट वन और physics का पार्ट टू। इसके साथ साथ इन्होंने यहाँ पे एक एग्जाम्पलर बुक भी दी है। एग्जाम्पलर का मतलब होता है अगर आपका इन दोनों बुक से मन भर जाए तो आप ये एग्जाम्पलर यानी एक गाइड तरह की बुक होती है, इसको भी सॉल्व कर सकते हो। तो मैं अभी NCERT की बात कर रहा हूँ, तो NCERT की बुक पे हम क्लिक करते हैं पार्ट वन पे। तो पार्ट वन का देखो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रेफरेंस दिया है। फिर उसके बाद यूनिट वन की हम बात करें, यूनिट वन मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ। यूनिट टू में आपको दिखाता हूँ। यूनिट टू पे आपको क्या करना है, सीधा डाउनलोड पे क्लिक करना है। तो ये दो मिनट में फटाफट से डाउनलोड हो जाएगा। जैसे ही फट से डाउनलोड होता है तो यहाँ पे रीड ऑफलाइन का ऑप्शन आएगा। रीड ऑफलाइन को हमको क्लिक करके इस तरह से खोल लेना है। तो हमारे सामने जो NCERT बुक का जो चैप्टर यूनिट नंबर टू है उसकी पूरी pdf इस तरह से खुल करके आ जाएगी। इसमें आपको हर एक चीज़ मिल जाएगी, पूरी जो बुक है उसकी pdf मिल जाएगी। इसी तरह से आप अपने सारे बुक्स के सारे चैप्टर डाउनलोड कर सकते हैं गाइस। यही नहीं, आप लोगों का अगर NCERT के सॉल्यूशन भी डाउनलोड करना है तो NCERT के सॉल्यूशन भी यहाँ पे अवेलेबल है। आपको क्या करना है, जैसे ही फ्रंट वाला जो हमारा एप्लीकेशन का इंटरफेस था यहाँ पे आना है और यहाँ पे आप देख सकते होगे यहाँ पे लेफ्ट साइड में NCERT सॉल्यूशंस दिया है, तो सिंपली NCERT सॉल्यूशन पे कर देना है क्लिक। NCERT के साथ साथ गाइस यहाँ पे एच सी वर्मा के भी सॉल्यूशन, एच सी वर्मा वगैरह के सॉल्यूशन भी देखने को मिलते हैं। अभी हम क्लास ट्वेल्थ को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे हमने physics की बात की थी, physics को सिलेक्ट कर लेंगे, physics की बुक नंबर वन सिलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे जैसे मैंने अभी आपको फर्स्ट वाली यूनिट का जो बुक का pdf था वो डाउनलोड किया था, तो अभी हम सॉल्यूशन के pdf को डाउनलोड करते हैं। जैसे हमने डाउनलोड बटन पे क्लिक किया, जल्दी से डाउनलोड हो गया और यहाँ पे रीड ऑफलाइन का ऑप्शन आ गया। जैसे हम रीड ऑफलाइन क्लिक करेंगे तो इस तरह से हमारे सामने जो पूरे NCERT सॉल्यूशन वो खुल करके आ जाएंगे। तो इस तरह से आप लोगों को NCERT की जो भी बुक आपको डाउनलोड करना है आप डाउनलोड कर सकते हो, वो भी विद आंसर आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये था गाइस NCERT की बुक के बारे में। सो गाइस NCERT बुक के बारे में तो आप समझ चुके होंगे कि किस तरह से आपको NCERT बुक को डाउनलोड करना है। मैं उस एप्लीकेशन की लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में, कहीं से भी जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हो उस एप्लीकेशन को और इजीली अपने NCERT की बुक्स और NCERT के सॉल्यूशंस को डाउनलोड कर सकते हो। तो अब हम बात करते हैं pariksha bodh की। तो गाइस देखो, जब मैंने ये वीडियो बनाया था मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक्स में, जो आप लोगों को मैंने बताई थी कि बुक्स आपको कौन कौन सी यूज़ करना है, तो उनमें मैंने आप लोगों को बोला था कि अगर आप pariksha bodh यूज़ करते हो, आप वाली बैच यानी 2021-22 वाली बैच अगर pariksha bodh को यूज़ करती है तो आपको पुरानी pariksha bodh कब की यूज़ करना है। तो उसमें मैंने आपको बोला था कि आपको जो pariksha bodh यूज़ करनी है वो है 2019 एंड 20 की। क्यों? क्योंकि आपका जो सीनियर वाला बैच है, जो 2020-21 वाला बैच था, उनके इसमें 40% सिलेबस रिड्यूस हो गया था, यानी उनका 40% सिलेबस रिड्यूस कर दिया गया था mp board के द्वारा। और अभी आपका ऐसा कुछ रिड्यूस नहीं किया गया, आपका 100% ही सिलेबस है। तो उसमें हुआ ये था गाइस कि आप अगर आपको मान लो 10 चैप्टर है physics में, तो उसमें से आपको 4 चैप्टर नहीं मिलेंगे pariksha bodh में, क्योंकि 40% सिलेबस रिड्यूस हो चुका था। पर जो 2019-20 की बैच थी उसमें ऐसा कुछ नहीं था, तो आप लोगों को पूरे चैप्टर्स उसमें देखने के लिए मिल जाएंगे। तो आप बोलोगे यार भैया आप पुरानी pariksha bodh की pdf का क्या करेंगे, तो आप लोगों को बता दूं ये मेरी दावा है गाइस, अगर आप अगर वाली pariksha bodh की pdf देखोगे 2019-20 की, और अगर आपके टाइम कुछ भी सिलेबस रिड्यूस वगैरह नहीं होता और नॉर्मल रहता है, तो नई आपके टाइम जो pdf आएगी pariksha bodh की, जो नई बुक्स आएगी ओरिजिनल वाली, आप उससे मैच करके देख लेना, 90% बुक 101% मैच करेगी। क्यों? क्योंकि उसमें ज़्यादा कुछ खास रहता ही नहीं, वही वही चीज़ें रिपीट की हुई रहती है। तो देखो आप बोलोगे यार भैया हम 2019-20 की pariksha bodh की pdf कहाँ से लाएंगे, तो गाइस देखो मैंने कैसे भी करके 2019 एंड 20 की pariksha bodh अरेंज की है। कौन-कौन से सब्जेक्ट की है आप लोगों को बता देता हूँ। English medium वाले बच्चों के लिए स्पेशली बता रहा हूँ, हिंदी मीडियम की मेरे पास नहीं है। English medium वाले बच्चों के लिए physics, chemistry, biology और मैथमेटिक्स, ये 4 सब्जेक्ट की pariksha bodh की pdf मेरे पास अवेलेबल है। ये मेरे पास बहुत मुश्किल से आई है गाइस, ये pdf मैंने खुद बनाई है, पूरी pariksha bodh की फ़ोटो खींच खींच के pdf बनाई है। तो ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं मिलने वाला गाइस, बिकॉज इस पर मैंने भी बहुत मेहनत की है, मुझे भी मेरे मेहनत का कुछ फल ज़रूर मिलना चाहिए।
तो मैं गाइस आप लोगों से ज़्यादा चार्ज नहीं करने वाला इसका, मैं ओनली टेन रुपीज़ कॉस्ट कर रहा हूँ पर pdf. अगर आपको physics की चाहिए तो वो टेन रुपीज़ में मिलेगी, chemistry की चाहिए तो वो टेन रुपीज़ में। अगर आपका मान लो पीसीबी है तो आपको physics, chemistry, biology ये तीन सब्जेक्ट की थर्टी रुपीज़ में तीनों बुक्स की pdf अवेलेबल हो जाएगी। अगर आपको ये pdf मुझसे परचेज करना है तो आप मेरा जो नंबर अभी डिस्प्ले हो रहा होगा स्क्रीन पे, इस नंबर पे मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो या मैसेज कर सकते हो। मेरा व्हाट्सएप, टेलीग्राम सब कुछ इसी नंबर पे है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप ये pdf परचेज करना चाहते हो, और गाइज ये pdf इसलिए आप लोगों के लिए हेल्पफुल है क्योंकि ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी नोट्स बनाने में, क्योंकि इसमें बहुत ईजिली सारी चीज़ें दी रहती है। स्पेशली physics की जो pariksha bodh अगर आपने कर ली तो ऐसा मानो नाइन्टी परसेंट पेपर इसी से आता है, स्पेशली physics में गाइस। तो आप लोगों को अगर ये pdf परचेस करना है, आप जानते ही हो कि pariksha bodh की क्या वैल्यू होती है, सौ या दो सौ रुपये की एक एक बुक आती है। गाइस मैं आपको ओनली टेन रुपीज़ में प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आप इससे लेना चाहते हो तो मेरे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं आप लोगों को अवेलेबल करवा दूंगा। आप लोगों को मुझे पेमेंट करना होगा, ठीक है गाइस। अगर आप लेना चाहते हो तो इस नंबर पर कॉन्टैक्ट ज़रूर कीजिएगा। आई होप आप सभी को इन्फॉर्मेशन और वीडियो पसंद आई होगी, तो अपने दोस्तों में ज़रूर से शेयर कीजिएगा। Thank you for watching the video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।